वो देश के भावी प्रधानमंत्री हैं, आप क्या बात कर रहे हैं? वरिष्ठ नेता हैं, उनके परिवार की कुर्बानियां देखिए। और आज जो सुप्रीम कोर्ट ने जो फैसला लिया है वो देश की जनता के हित में, लोकतंत्र के हित में, संविधान के हित में लिया है। आज जीत हुई है कांग्रेस पार्टी और देश की जनता की। और आदरणीय Rahul Gandhi बता दें, आने वाले जनता उनको प्रधानमंत्री बना के रहेगी, क्योंकि वो पूरे देश के विकास में लगे हैं, लगे रहेंगे।
नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation, मैं आपके साथ अभिजीत सिंह। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता Rahul Gandhi को सुप्रीम कोर्ट ने बड़ी राहत दी है। जी मोदी सरनेम में जिस तरह से उन्हें सजा दिया गया था उस पर स्टे लगा दिया गया। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ एक कांग्रेस के वरिष्ठ नेता हैं, विधायक हैं Ajit Sharma जी। Rahul Gandhi को बड़ा राहत मिला है,
सबसे पहले तो आपको बताएंगे आपने क्या बोला, आदरणीय Rahul Gandhi वरिष्ठ नेता हैं। अरे वो देश के भावी प्रधानमंत्री हैं, आप क्या बात कर रहे हैं? वरिष्ठ नेता हैं, उनके परिवार की कुर्बानियां देखिए। और आज जो सुप्रीम कोर्ट ने जो फैसला लिया है वो देश की जनता के हित में, लोकतंत्र के हित में, संविधान के हित में लिया है। और पूरे देश के कांग्रेस के वर्कर्स और पूरे देश की जनता हिल रही है पूरे जोर से। क्या जीत हुई है कांग्रेस पार्टी और देश की जनता की। और आदरणीय Rahul Gandhi बता दें, आने वाले जनता उनको प्रधानमंत्री बना के रहेगी, क्योंकि वो पूरे देश के विकास में लगे हैं, लगे रहेंगे।
फिर से सदन जाएंगे, फिर से अब अपनी आवाज पहले जैसा उठाएंगे Rahul गांधी।
अरे स्टे का मतलब क्या है? जब सुप्रीम कोर्ट ने स्टे कर दिया, निश्चित तौर पर स्पीकर और जनता की आवाज बनेंगे और नरेंद्र मोदी से पूछेंगे, अडानी जी को आपने रेलवे कैसे बेचा, एयरपोर्ट कैसे बेचा, और भी चीजें कैसे बेचा जो कि जनता ने जनता के गाढ़ी कमाई का बनाया था और आपने ये बेचा है, इसका जवाब संसद में उनको देना पड़ेगा।
इंडिया गठबंधन भी बनकर तैयार हो गया, अब Rahul Gandhi पे भी बड़ी राहत हुई है, तो क्या लगता है कि इंडिया इस बार सरकार आएगी?
सर, जनता के हित में, देश के हित में, युवकों के हित में, जो नरेंद्र मोदी जी ने 2014 में बोला कि 2 करोड़ युवकों को रोजगार देंगे, एक भी युवक को रोजगार नहीं मिला। महंगाई की बात करते थे आदरणीय नरेंद्र मोदी, आदरणीय मनमोहन सिंह प्रधानमंत्री मौसम नहीं जानते, ये क्या जानते हैं महंगाई आकाश छू रहा है, युवकों को रोजगार नहीं मिल रहा है। जनता सब देख रही है। और आपको बता दें, अब आदरणीय Rahul Gandhi सदन में आ गए हैं, अब देखिए आवाज क्या होता है। और 2024 में देश की जनता नरेंद्र मोदी जी और भारतीय जनता पार्टी को उखाड़ फेंकेगी और कांग्रेस पार्टी की सरकार बनेगी, गठबंधन की सरकार बनेगी, इंडिया जो बना है उसकी सरकार बनेगी। और मैं चाहूंगा सभी लोग मिलकर आदरणीय Rahul Gandhi को प्रधानमंत्री बनाएं और देश के विकास की नई ऊंचाई पर ले जाने का काम करें।
चलिए, तो आपने सुना कांग्रेस के वरिष्ठ नेता हैं Ajit Sharma, वो साफ तौर पर Rahul Gandhi को जिस तरह से सजा पर जो स्टे लगा है उस पर साफ तौर पर उनका कहना है कि वो जल्द फिर से लोकसभा में आएंगे और अपनी आवाज़ को पहले के जैसा ही बुलंद करेंगे। और साफ तौर पर कहते हुए नजर आ रहे हैं कि 2024 में देश की जनता है जो प्रधानमंत्री बनाएंगे Rahul Gandhi को। और साफ तौर पर जिस तरह से कहें तो स्टे लगने के बाद तमाम जो कांग्रेसी हैं वो काफ़ी खुश देखते हुए नजर आ रहे हैं। और वहीं बात करें तो Ajit Sharma भी आपको देख रहे होंगे कितने खुश हैं और डांस करते हुए दिख रहे हैं और कहते हुए नजर आ रहे हैं कि अब जो जनता के मुद्दे हैं उसे Rahul Gandhi सदन में उठाएंगे और जिस तरह से Rahul Gandhi फिर से सदन जाएंगे और जो मोदी जी जिस तरह से देश को बर्बाद कर रहे हैं इस पर आवाज़ उठाएंगे। इस तमाम खबरों बने रहे News4Nation के साथ। नमस्कार।